सब्सक्राइब कीजे वैदिक जोतिस शैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां कैसा रहीगा आपका दिन सुरुवात करते हैं आज के सुवेचार सी दोस्ती का मतलब एक प्यारा सा दिल जो कभी नफरत नहीं करता एक प्यारी से मुस्कान जो कभी फीकी नहीं पड़ती एक ऐसार जो कभी दुख नहीं देता और एक रिस्ता जो कभी खत्म नहीं होता इंसान को इंसान की नजर से तॉलिए, दो शब्द ही सही मगर प्यार से बोलिए, शब्र को एक अमजोरी नहीं होती है, ये वो ताकत होती है जो सब में नहीं होती आज का पंचांग, 12 दिसंबर 2022 दें शों मार, पोश मास के कृष्ण पक्ष के चतूर्थी तिथी, साम 6 बचकर 49 मिलड तक रहेगी, इसके उपरांत पंचमी तिथी प्रारम होचाईगी, पुष्य नामक नक्छोत्र, रातरे 11 बचकर 36 मिलड तक रहेगी, इसके उपरांत अश 40 मिलड तक रहेगा, आज चंद्रमा करकराशी पर संचार करेगी, और आज शूर्य वरिश्यकरासी पर रहेगी, वरिश्यकरासी, 12 दिसंबर 2022 दें शों मार, अपने स्वतंतर विचारों को अभिवेक्त कर दी, लेकिन आवाज को नीची रखी, उरानी बातों में उल्चे र विवादों से दूर ही रहें, दिन वरिश्यकरासी वालों के लोगों के लिए कुछ बदलाव लाने वाला रहेगा, अज आपके कारुबार में आप कुछ बदलाव करशक्ती हैं, दरसल आज अब अपने कार्य छेतर में छोटे-छोटे बदलाव देख सकती हैं, आज अब भाग्य का पूरा लाब मिलेगा, नौकरी पेशवर्ग के लोगों को अपने बौस का सहीयोग मिलने से कामसानी से होते दिखेंगे, जिसे आज सहकर्मियों में इर्शा भाव इस पश्ट रूप से दिखेंगा, पती पतनी के मते एक दुश्रे के लिए आदत भाव दिखेंग दोनों एक दुश्रे की केयर करते दिखेंगे, यूबा वर्ग के जातकों को सफलता तो मिलेगी, लेकिन वह उससे संतुष्ट नहीं दिखाई देंगे, साथ है आज गर परवार में महौल काफे अच्छा रहने वाला है, शर्वाइकल के दर्द की परशानी हो सकती है, यसल आपके लिए आर्थिक दुश्री कोर से दिन उत्तम रहने वाला है, प्रेम जीवन जी रहे लोग जीवन साथी की बातों में आकर बड़ा निवेश कर सकती हैं, जो आपके लिए समश्या लेकर आईगा, वैक्तिगत प्रदर्शन बहतर भी रहीगा, शौधानिया, शकरातम बनाया रखें, तो आपके लिए ज़्याद अच्छा रहेगा, आपको कारे छेत्र में किसी दुश्रे से वाद विवाद में पढ़ने से बचना होगा, नौकरी कर रहे जातकों को नई नौकरी की ओशन बल सकती हैं, आप किसी सरकारी संस्था से जूड़कर अच्छा नाम क कमास सकते हैं, बात करते हैं लवलाइफ की, आप अपनी पार्टनर की उपलबधियों को सेलिब्रेट करने के लिए पार्टी करने को काफियों शाहित हैं, लेकिन गलती से यह सब एक समान्य और रूटीन मुलाकात बनकर रह जाईगी, यहां तक कि आपके पसंद बीदा महम नहीं आप आएंगे, नहीं तो आपके पार्टनर आपकी देखभल और अपने लिए आपके फिक्र से प्रभावित होंगे, आपको भी इससे संतुष्टी मिलेगी, बात करते हैं करियर की, आप ऐसे लोगों को खोशने की कोशिश करें, जो आपके लिए कुछ उप्योगी जनकारी के आप उर्टी कर सकी, आप कुछ बड़ा सोच नहीं हैं, और इस जोखिम को लेने के लिए यह सही समय है, महत्वहिन मुद्दो के लिए हल के लिए अपने समय की बचत करी, जितनी चादर हो उतने ही पैल फैलाएं, अर्थात आमदनी के हिसाब से धन का वैव करी, यदि शंभव हो तो अपनी सफलता करजस्न मनाने का इरादा इस्थगित कर दी, बात करती हैं सेहत की, आज आप मूड में जबर्जस्त बदलाव मैसूस करेंगे, आप एक पल काफी उर्जवान और दुश्रे ही पल तनाव गुरस्त मैसूस कर शकती हैं, वैसे इन सब का सम आपके जीवन में हो रही, घटनाओं से अधिक आपके खाने और आपके शारिक रिया कलापों से हैं, आप अपने आहार के बारे में किसी विसेज से सलाह ले सकती हैं, इस सलाह से आपको अपने जीवन सली को वदलने और अपने अचानक मूड परिवर्तन को कम करने में काफ सेवलिंग पर जलर्पित करें शुब रहेगा जीवन में हमेशा सकरात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें आपका दिन शुब हूँ